जैसे बरफीली हवाओं को चीरते हुए एक स्नो लेपर्ड करता है शिकार वैसे ही आइस पर आग लगा देती है एक OMG हीरो की रफ़तार यह है इंडिया के वो डेड एविल जिन्होंने आइस स्केटिंग जैसे बेहत रिस्की स्पोर्ट में हासिल की महरत हमारे OMG बरफ के बादशा आई एम विश्वराज जड़िजा और इनसे मिलने हम आए हैं लद्दा की खुबसूरत वादियों में भाई विश्वराज मेरी क्यूरियोसिटी के ऊपर से बरफ हटाओ और इस अमेजिंग स्पोर्ट के बारे में कुछ तो बताओ लॉँज ट्राइक स्पीड स्केटिंग मौन अप दे उलडेस्ट स्पोर्ट माना जाता है विंटर ओल्लिंपिक जब चालो उज़ी तब सबसे पहले ये स्पोर्ट उसमें था पता है, लॉंग ट्रैक स्पीड स्केटिंग स्पोर्ट में यूज होने वाली ब्लेड सिर्फ 1.1 मिलीमीटर के होते हैं यूज समझे कि हमारे खर के किचिन नाइफ जितने पतले और इन पतले-पतले ब्लेड्स पर तेजी से आगे बढ़ते हुए एक स्केटर को किसी तरह मेंटेन करना पड़ता है बैलेंस विश्वराज पहले इंडियन एथलीट हैं जिन्होंने स्वीडन के फ्रोजन सी पर 6 घंटे में 60 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड के साथ 100 किलोमीटर स्केट किया है यही नहीं 200 से ज्यादा इंटरनाशनल रेसिज में इंडिया को रेप्रेजेंट करने के साथ साथ ये विंटर वर्ल्ड गेम्स में चार मेडिल्स जीतने वाले एक लौते इंडियन भी हैं ओ-म-जी लेकिन भाया इस ओ-म-जी लेवल तक पहुचने के लिए इनहें होसलों को पर्फ की तरह जमा कर रखना पड़ा और जबर्दस फिजिकल स्टेंथ डेविलप करने पड़ी बेजिक फिटनेस बहुत ज़दा इंबॉटन है हम साल की 10,000 किलमेटर तो सिफ साइकल चला लेते हैं just for having a basis on top of that we build on plyometric sprints, plyometric jumps, closivity in your muscles, power develop करना फिर obviously mind, body and soul, हम योगा भी करते हैं उसके अंदर, you know a lot of running happens, so it is like a overall your body needs to be fit enough पर सिर्फ बोड़ी को fit करने से बात नहीं बनती गुरू OMG level की training भी करनी पड़ती है इसलिए लद्दाग के पाड़ों पर विश्वराज एक दिन में 50 किलो मेटर रुनिंग और हाइकिंग के अलावा करीब 30 किलो मेटर आइस्केटिंग करते हैं बड़ो मै ने एक साइन बोड पर पड़ा था speed thrills but kills और वो इदर भी applicable है basically injuries are a big part of elite sport you are going to have injuries so मतलब I have cracked patella meniscus damaged you know twisted ankles dislocated hips cracked ribs so yeah you can give up yeah you fight and get up and come back stronger and touch wood I have been able to so far come back stronger आइस्केटिंग की पहचान बन चुके विश्वराज ना सिर्फ दुनिया भर में देश का नाम रौशन कर रहे हैं बलकि कई upcoming athletes की inspiration भी बन गए हैं इंडिया के सबसे तेज आइस्केटर विश्वराज जाडेजा को OMG salute करता है OMG OMG मेरा इंडिया करता है